दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में मैट्रिक और इंटर के परीक्षा की तिथि में हुआ फेरबदल। झारखंड एकेडमिक काउंसिल ने झारखंड में होने वाले मैट्रिक और इंटर एग्जाम के तारीख में बदलाव किया है। 24 मार्च को होने वाली मैट्रिक की एग्ज़ाम अब 25 मार्च को होगी, जबकि इंटर की परीक्षा 5 अप्रैल को होगी। बता दें कि झारखंड में 24 मार्च को सरहुल का जुलूस निकाला जाएगा। इस कारण विभिन्न संगठनों द्वारा एग्जाम की तिथि में बदलाव का अनुरोध किया गया था। झारखंड में नई नियोजन नीति को लेकर सरकार ने किया सर्वेक्षण का दावा। झारखंड सरकार ने नई नियोजन नीति के संबंध में कहा है कि इसमें 10 लाख से भी अधिक युवाओं की राय ली गई है। तिहत्तर फीसदी युवाओं ने एकमत से कहा है कि 2016 से पहले वाली नियोजन नीति ही ठीक थी, लेकिन अब विरोध कर रहे युवाओं का कहना है कि इसमें झारखंड से दसवीं बारहवीं पास की अनिवार्यता खत्म कर दी गई। बीएड में नामांकन के लिए आज है अंतिम तिथि। झारखंड में बीएड के सत्र 2023-25 के लिए नामांकन के लिए आवेदन की प्रक्रिया चल रही है। 10 मार्च यानी आज आवेदन की अंतिम तिथि है। इसको लेकर आवेदन के जी हाँ, इसके बाद आवेदन के लिए खोला गया लिंक बंद किया जाएगा। झारखंड राज्य संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद की ओर से 10 फरवरी से बीएड के लिए आवेदन लिए जा रहे हैं। केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों में भर्तियां। केंद्र सरकार ने एसएससी की तैयारी कर रहे युवाओं को होली का तोहफा दिया है। सरकार ने एसएससी ने सिलेक्शन जी हां, सरकार ने एसएससी में सिलेक्शन पोस्ट फेज 11 परीक्षा 23 के लिए अधिसूचना जारी की है। इस भर्ती अभियान के माध्यम से पाँच हज़ार तीन सौ उनहत्तर पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इस भर्ती के माध्यम से केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों, विभागों, निदेशालयों आदि आदि में भर्तियां की जाएंगी। लोगों के लिए संकट बन सकता है H three N two virus. Covid महामारी से देश उबर ही रहा था कि इसी बीच H three N two influenza के प्रकोप ने पूरे देश में चिंता और भी अधिक बढ़ा दी है। बच्चे और बुजुर्ग तेजी से वायरल की चपेट में आ रहे हैं। डॉक्टर्स के अनुसार इन्फ्लुएंजा के अधिकतर मरीजों में एक जैसे लक्षण हैं, जैसे खांसी, गले में खराश, जी हाँ गले में संक्रमण, शरीर में दर्द, नाक में पानी आना, जिसके लेकर जी हाँ जिसको लेकर मेडिकल एक्सपर्ट्स अलर्ट मोड में आ चुके हैं। वह इसके प्रकोप से निपटने के लिए दिशा निर्देश और सुझाव भी देने लगे हैं। 31 मार्च तक जारी होगा नीट पीजी 2023 का रिजल्ट। हजारों छात्रों के लगातार विरोध के बावजूद नेशनल बोर्ड ऑफ एग्जामिनेशन ने 5 मार्च को नीट पीजी 2023 का आयोजन किया और वहीं विषय विशेषज्ञों ने कहा कि परीक्षा का कठिनाई स्तर आसान से मध्यम था।
इस साल लगभग 2.9 लाख उम्मीदवार नीट पीजी 2023 की परीक्षा के लिए उपस्थित हुए थे। परीक्षा सुबह 9 बजे दोपहर 12 बजे तक एक ही शिफ्ट में आयोजित की गई थी। उम्मीदवारों को 200 एमसीक्यूएस का उत्तर देना था। परीक्षा खत्म होने के बाद अब छात्र नीट पीजी 2023 के रिजल्ट की घोषणा का इंतजार कर रहे हैं। एनबीई द्वारा जारी की गई पहले की अधिसूचना के अनुसार नीट पीजी 2023 का रिजल्ट 31 मार्च तक आधिकारिक website N B E dot E D U जी हाँ E D U dot I N N A T B O A R D dot E D U dot I N पर उपलब्ध होगा। भारतीय खाद्य निगम में बिना परीक्षा मैनेजर बनने का सुनहरा मौका। भारतीय खाद्य निगम यानी एफसीआई असिस्टेंट जनरल मैनेजर और असिस्टेंट जनरल मैनेजर के पदों पर भर्ती के लिए योग्य उम्मीदवारों से आवेदन मांगे हैं। इस भर्ती प्रक्रिया के तहत कुल 46 पदों को भरा जाएगा। इच्छुक एवं योग्य उम्मीदवार जो भी इन पदों पर नौकरी पाना चाहते हैं, वे एफसीआई की आधिकारिक website F C I dot G O V dot I N पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इन पदों पर एफसीआई भारती 2023 के लिए आवेदन करने की अंतिम तिथि नोटिफिकेशन की तारीख से तीन दिन तीन दिन है। यही भर्ती डेपुटेशन के आधार पर की जा रही है। चयनित उम्मीदवारों को तीन वर्ष के कार्यकाल के लिए नियुक्त किया जाएगा, जिसे पाँच वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। देश में क्रिप्टो पर नकेल कसने की तैयारी। सरकार ने डिजिटल एसेट्स की निगरानी को कड़ा करने के लिए क्रिप्टो करेंसी या वर्चुअल डिजिटल एसेट्स पर मनी लॉन्ड्रिंग के प्रावधान लागू किए हैं। वित्त मंत्रालय ने एक गजट नोटिफिकेशन में कहा कि क्रिप्टो लेन देन पास में रखने और संबंधित वित्तीय सेवाओं के लिए धन शोधन निवारण कानून लागू किया गया है। ऐसे में भारतीय क्रिप्टो एक्सचेंजों को वित्तीय खुफिया इकाई भारत को संदिग्ध गतिविधियों की सूचना देनी होगी। यह कदम बैंकों या शेयर दलालों जैसी अन्य विनियमित संस्थाओं के समान ही डिजिटल एसेट्स के लिए prevention of money laundering act के कानूनों का पालन करने का, जी हाँ करने की अनिवार्यता के वैश्विक चलन के अनुरूप है। पिछले कुछ सालों के दौरान डिजिटल करेंसी या एसेट्स दुनिया भर में लोकप्रिय हुए हैं। हालाँकि पिछले साल तक भारत के पास ऐसे एसेट्स को विनियमित करने या उन पर कर लगाने के लिए कोई स्पष्ट नीति नहीं थी। अधिसूचना में कहा गया है कि ऐसी परिसंपत्तियों पर अब धन शोधन निवारण अधिनियम 2002 लागू होगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने हाल ही में क्रिप्टो करेंसी को लेकर एक ग्लोबल फ्रेमवर्क की वकालत की। इसके साथ ही उन्होंने लोन की वैश्विक कमजोरियों को दूर करने और बहुपक्षीय विकास बैंकों को मजबूत करने की भी बात की।
विदेशी पर्यटकों के लिए भारत घूमना होगा सस्ता। विदेशी पर्यटकों के लिए भारत एक आकर्षक गंतव्य है। अमेरिका और यूरोप समेत तमाम अन्य देशों से लाखों पर्यटक हर साल भारत घूमने फिरने आते हैं। अब इन पर्यटकों के लिए भारत में घूमना फिरना और शानदार अनुभव होने वाला है। सरकार अप्रत्यक्ष कर व्यवस्था जीएसटी में एक बहुप्रतीक्षित बदलाव करने जा रही है, जिससे विदेशी पर्यटकों को ठीक-ठाक बचत होगी। फाइनेंशियल एक्सप्रेस की ताज़ा, जी हाँ, एक ताज़ा खबर के अनुसार विदेशी पर्यटकों को भारत में की गई खरीदारी पर जीएसटी रिफंड देने के लंबे समय से अटके प्रस्ताव को जल्द मंजूरी मिल सकती है। काफ़ी समय से ऐसी मांग उठती है कि विदेशी पर्यटकों को भारत में की गई खरीदारी पर चुकाए गए माल एवं सेवा कर का रिफंड दिया जाना चाहिए। अब सरकार इस पर जल्दी ही अमली जामा पहनाने की तैयारी में है। खबरों को माने तो अंतर्राष्ट्रीय पर्यटकों को जीएसटी रिफंड दिए जाने की प्रक्रिया और इसके नियम तय करने के लिए जल्द काम शुरू होगा। देश में संतावन प्रतिशत महिलाएँ एनीमिया की शिकार। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर जब पूरी दुनिया महिला को लेकर सजग है, उनके स्वास्थ्य, उनके विकास को लेकर चर्चा कर रही है, उस समय भी देश में संतावन प्रतिशत महिलाएँ एनीमिया की शिकार हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अनुसार देश में संतावन प्रतिशत महिलाओं पंद्रह से उनचास वर्ष के बीच एनीमिक होने का अनुमान है। हाल ही में किया गया राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण इसकी पुष्टि करता है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय केंद्र प्रायोजित प्रधान जी हाँ प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत दो दशमलव एक सात करोड़ से अधिक पात्र लाभार्थियों के बीच नौ हज़ार चार सौ बीस दशमलव पाँच आठ करोड़ रुपए के मातृत्व लाभ का वितरण किया गया है। नामांकित लाभार्थियों की संख्या का राज्य व संघ राज्य क्षेत्रवार विवरण, भुगतान किए गए मातृत्व लाभ के लाभार्थियों की संख्या और P M M V Y के तहत वितरित की गई हैं। P M M V Y के तहत पात्र लाभार्थियों को पाँच हज़ार के मातृत्व लाभ का वितरण योजना की शुरुआत से ही जारी है, जिसमें कोविड नाइन्टीन महामारी की अवधि भी शामिल है। पात्र लाभार्थियों को तीन किस्तों में प्रत्यक्ष लाभ अंतरण मोड में उनके आधार संख्या से जुड़े बैंक व डाकघर खातों में सीधे नकद प्रोत्साहन मिलता है। अग्निवीर भर्ती में बड़ा बदलाव, पहले लिखित परीक्षा फिर होगा फिजिकल टेस्ट। भारतीय सेना इंडियन आर्मी ने अग्निवीर भर्ती प्रक्रिया में बड़ा बदलाव किया है। अब अग्निवीर बनने के लिए अभ्यर्थियों को पहले ऑनलाइन सामान्य प्रवेश परीक्षा उत्तीर्ण करना अनिवार्य है। यह परीक्षा पास होने के बाद ही दूसरे चरण में फिजिकल टेस्ट को बुलाया जाएगा। सेना की ऑनलाइन सामान्य प्रवेश परीक्षा और डिजिट जी हाँ फिजिकल टेस्ट पास करने के बाद तीसरे टेस्ट में मेडिकल टेस्ट होगा। सेना के तीनों चरणों की परीक्षा में पास अभ्यर्थियों को ही सेना में अग्निवीर बनने का मौका दिया जाएगा।
जियो ने शुरू की 27 और शहरों में 5G service. Reliance जियो ने देश भर के 27 शहरों में अपनी ट्रू 5G service की शुरुआत की है। इस लॉन्च के साथ जियो इनमें से अधिक शहरों में अगले जनरेशन की ट्रू 5G technology लाने वाला पहला टेलीकॉम ऑपरेटर बन गया है, जिसने डिजिटल परिवर्तन के एक नए युग के लिए मंच तैयार किया है। जियो ट्रू 5G अब तेरह राज्यों केंद्र शासित प्रदेशों के 27 शहरों में उपलब्ध होगा। चार साल में मिलेगी बीएड की डिग्री। आगामी सत्र 2023-24 से शुरू होगा यह नया कोर्स। न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 के तहत अधिसूचित किया गया आईटीईपी कोर्स साल 2023-24 से देश के संतावन शिक्षक संस्थानों में शुरू होने जा रहा है। आईटीईपी यानी एकीकृत शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम चार साल की डिग्री होगी। बीएड के साथ किसी भी स्ट्रीम से पढ़ाई का होगा ऑप्शन। ग्रेजुएशन की डिग्री में छात्र किसी भी स्ट्रीम से पढ़ाई कर सकेंगे। चार साल की बीएड की डिग्री में BA, BEd, BSc BEd, BCom BEd degree मिलेगी। अब चार में ही हो जाएगा ग्रेजुएशन प्लस बीएड। स्टूडेंट्स अपनी पसंद और एलिजिबिलिटी के अनुसार कोई भी स्ट्रीम से पढ़ सकेंगे।